आज का मेरा ये वीडियो लारियल हेर स्पा के उपपर है हेर स्पा करते समय हमें जिन चीजों का यूज करना है वो है एक प्लास्टिक बाउल, टैलकॉम और हेर ब्रश और एक टावल, हेर स्पा क्रीम, दो विटामीनी के कैपसूल और कॉंसेंट्रेट सिरम सबसे पहले हम इनका हेट बॉश करवाएंगे, किसी भी शैंपू से, लेकिन हम इनके बालों में किसी भी तरह का कंडिशनर यूज नहीं करेंगे गीले बालों को हम थोड़ा से टावल से सुखाएंगे और उसके बाद हम इनके पूरे बालों में अच्छी तरह से कॉम करेंगे हेर स्पा अप्लाई करने के लिए इनके गीले बालों में ही हम क्रीम लगाएंगे टेलकॉम की हेल्प से मैं इनके सारे बालों की सेक्शन पार्टिंग करूंगी जिससे सारे बालों में हेर स्पा क्रीम अच्छी तरह से लग सके सेक्शन पार्टिंग करने के लिए मैं या पर क्लिप का यूज करूंगी सेक्शन पाटिंग बालों में इसलिए की जाती है क्योंकि सभी बालों में अच्छी तरह से हेर स्पा क्रीम लग सके क्योंकि सुट्ट भालों में अच्छी तरह से बालों में अच्छी तरह से अच्छी तरह से की जाती है बालो में हेर स्पा क्रीम यूज़ करने से पहले मैं इसमें मिक्स करूँगी कॉंसेंट्रेट सिरम हाफ बॉर्टल और दो विटामीनी के कैपसूल्स मैं यापर हेर स्पा क्रीम बालो की लेंद्ध के अकॉर्डिंगी यूज़ करूँगी जितनी मुझे चाहिए अगर बालो की लेंद्ध लम्भी हो तो आप क्रीम का यूज़ ज़्यादा करो इन तीनों चीज़ों को अचछी तरह से मिक्स करें बरस्ते इनकें बालो में अच्छी तरह से एर स्पा क्रीम लगाऊँगी आप हातों से भी इस क्रीम को लगा सकते हो इससे कोई side fact नहीं होगा आपके हाथों में बालों की length के according की क्रीम लगाए जिस तरह से मैं इनके बालों में apply कर रही हूँ क्रीम को उसी तरह से आप भी लगाए क्रीम लगाते समय आप हेस्पा क्रीम का use अच्छी तरह से करें इससे हमारे सभी बालों में अच्छी तरह से क्रीम लगे क्रीम लगाते समय कॉम का use करें अच्छी तरह से जिससे हमारे बालों में अच्छी तरह से सारी क्रीम फैल जाए ड्राय बालों में क्रीम अच्छी तरह से नहीं लगती इसलिए हम गिले बालों में क्रीम का अप्लाई करते हैं जिससे क्रीम अच्छी तरह से लगती है रिबॉंडिंग हीर और स्मूतिंग हीर में हेर स्पा क्रीम करना बहुत जरूरी होता है क्योंकि हीर डैमेज हो जाते हैं उसको करवाने से क्योंकि उसमें काफी chemical होता है इसलिए आप बालों की length में अच्छी तरह से hair spa की रीम अप्लाई करें क्योंकि उससे हमें protein और कैलिटीन दोनों मिल जाता है जो की बालों की growth के लिए काफी अच्छा है क्योंकि अच्छा है hair spa क्रीम को सभी बालों में अच्छी तरह से अप्लाई करें जिससे आपको इसके result अच्छे मिलेंगे और आपके बाल smooth और shiny लगेंगे बालों में अच्छा है तरह में आपको आपके अच्छा है आप ये स्पा क्रीम किसी भी ब्रैंड की यूज़ कर सकते हो किसी माइबाय किसी राओदó एैंद को इचिव खनासं ब्राप यूज़ चैप पर और ध matter टारब खनास je युक झाल एनक इंद किसी आप मक्रामी जपेंपल्ट ब्रच्च किसी अवह दो शेगेंग reality झाल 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 हम यहर्ण्स पर इसले भी करवाते हैं क्योंकि हमारे जो हीर होते हों काफी ड्राइ होते हैं और में काफी स्प्लीटन्स होते हैं तो स्प्लीटन्स को रिमूफ करने के लिए भी हेस्पा काफी अच्छा होता है झाल झाल सबी बालों में अच्छी तरह से हेस्पा क्रीम लगने के बाद आप पूरे बालों के अच्छी तरह से कॉम करें और उसके बाद पांच मिनट उसको क्लिप करके बान दें पांच मिनट क्रीम लगे रहने दे बालों में और उसे ऐसी ही छोड़ दे पांच मिनट होने के बाद आप सबी बालों में अच्छी तरह से दस मिनट तक हलके हातों से हैट मसाज करें झाल यूफ। Bring दो पांच मिनट झाल अजड़ रहा झाल झाल क्वाल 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 झाल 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 आप हैट मसाज के स्टेप्स इसी तरह से कीजिए जिस तरह से मैं आपको वीडियो में करते वे नज़र आ रही हूँ झाल झाल हैट मसाज करने के बाद आप इनको होट टावल से स्टीम दे दो से तीन बारी इसके बाद नार्मल पानी से इनका हेट वाश करें और हलके टावल से पहले बालों को सुखाएं और इसके बाद आप पुरे बालों में अच्छे तरह से ड्रायर दें ड्रायर से आप 90% अच्छी तरह से बाल सुखा सकते हो अगर 10% बाल नहीं भी सुखे तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती बाल सुखने के बाद आप इनके सभी बालों में अच्छी तरह से कॉम करें आप यहर स्पाकर यूस महीने में एक पार कर सकते हो और अब आप देख सकते हो वीडियो में कि इनके बाल कितने स्मूथ सिल्की और शाइनी लग रहे हैं के इस पाकर वाने से आप आप